हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। जैसे कि आपको पता है, दो दिन बाद आप लोगों का एक एग्जाम है। इस एग्जाम में वैकेंसीज तो कम है, लेकिन नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स बहुत ज्यादा हैं जो कि इसके लिए अप्लाई कर चुके हैं। पुरानी रिक्रूटमेंट है, बहुत सारे बच्चे, जैसे अगर हम बात करें फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट, JKPSI, इसमें क्वालिफाई कर चुके हैं और अपने आप में अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो एक टफ कंपटीशन जो है वो कम थोड़ा सा हो सकता है, लेकिन वैकेंसीज की वजह से यहाँ पे आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जिसके लिए हम यहाँ पे पूरा डिटेल में बात करेंगे। जो लोग इस चैनल पे नए हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, आज है Shivratri. आप सभी बच्चों को बहुत बहुत Shivratri की हार्दिक शुभकामनाएं। आप लोगों का जो स्पेशल डिस्काउंट था आज 50% डिस्काउंट का ऑफ का, ये हम लोगों ने एक्सटेंड कर दिया है। आज भी ये पूरी रात तक जो है आप लोग इसको अवेल कर सकते हैं। लेकिन इसको अवेल करने का तरीका क्या है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे और TRIPLE S के टेलीग्राम ग्रुप पे आपको लिंक मिल जाएंगे। आपको उन लिंक से कोर्सेज को परचेज करना होगा, वो आपके app पे रिफ्लेक्ट कर जाएंगे, आपको वो 50% डिस्काउंट में मिल जाएंगे। यूज कर लीजिएगा कोड Shivratri 50। तो अब बात करेंगे इस पेपर के ऊपर क्या-क्या चीजों का हमें जो है ध्यान रखना है और क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है इस पेपर में, और क्या-क्या चीजें जो JKSSB पूछ रही है उसका थोड़ा सा ध्यान ज्यादा रखना है। देखो, अभी तक अगर मैं बात करूं टोटल इस पेपर में है 6 सेक्शंस। यहाँ पे एक सेकंड दीजिएगा, हाँ टोटल यहाँ पे 6 सेक्शंस है, जिसकी अगर मैं बात करूं पहली है जीके और करंट अफेयर्स, इसके अलावा आ जाती है आपकी GK with special reference to Jammu and Kashmir, English, science, math यानी कि मेंटल एबिलिटी और कंप्यूटर साइंस। तो ये जो 6 सेक्शंस हैं, इन सेक्शंस में किन चीजों का ध्यान रखना है। देखो, सबसे पहली चीज 2 घंटे का पेपर है और अगर बात की जाए सॉल्व करने की तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पे ये 20 क्वेश्चंस होंगे जो देखने को मिलेंगे, जिसपे आपका थोड़ा सा टाइम जो है वो कंज्यूम हो सकता है। अभी तक JKSSB की बात करूं, जो पेपर कंडक्ट करवाए हैं पिछले 3 से 4 महीनों में, एक चीज मैंने देखी है यहाँ पे कुछ बच्चों का बहुत ज्यादा टाइम जो है वो यहाँ पे वेस्ट हुआ। रीजन बीइंग टॉपिक जो था वो इजी होता है, क्वेश्चन पेपर में जो है वो या तो गलत टाइप होता है या तो गलत फ्रेम किया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, मैंने बहुत बार ये चीज आपको बहुत ज्यादा इस, इस पे स्ट्रेस दिया है कि हमें कोई भी क्वेश्चन को ईगो पे नहीं लेके जाना है। आप लोगों ने नो डाउट अगर आपका बहुत ज्यादा अच्छा होल्ड है नंबर सीरीज पे, लेटर सीरीज पे, अगर आप लोग पेपर में सॉल्व कर रहे हो, आपको अगर वो क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहा, हर एक लॉजिक लगा लिया, बेसिक सा क्वेश्चन है, मान लो ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, बहुत जीरो लेवल क्वेश्चन है, बट नहीं आंसर नहीं कर रहा, आप उसको मार्क कर दो, आप उसको क्वेश्चन पे ही अलग से एक आइडेंटिफाई कर दो और उस क्वेश्चन को उस टाइम के लिए स्किप कर दो। क्योंकि ये जो 20 क्वेश्चंस होंगे, अगर टाइम यूटिलाइज की बात करें और टाइम वेस्ट की बात करें, निकलने को ये 20 के 20 क्वेश्चन आपके हार्डली मान लो 20 मिनट में भी निकल जाएंगे, और अगर कोई क्वेश्चन आप फंस गए, पेपर में क्या होता है, O M R based paper में हम लोग सॉल्व करते चलते हैं तो हम लोग ना इतने आसानी से सीबीटी में क्या रहता है, हमारे सामने स्क्रीन में टाइम चलता है। यहाँ पे क्या होता है, हम लोग अगर फंस जाएंगे तो क्वेश्चन में टाइम बहुत ज्यादा वेस्ट होता है। इस चीज को हमें अवॉइड करना है। और मैं आपको बताता हूँ होता क्या है, अगर आप पूरा पेपर खत्म कर लोगे उसके बाद इस क्वेश्चन पे आओगे, आप लोग इसका आंसर विद इन सेकेंड्स जो है वो निकाल लोगे, ये भी मैं आपको गारंटी देता हूँ। रीजन पहली सेक्शन यहाँ पे डिस्कस ये क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये एक ऐसी सेक्शन है जिसमें आप लोगों के जो मार्क्स हैं वो आप लोग 20 में से 20 स्कोर कर सकते हो। और यहाँ पे वैकेंसीज कम होने की वजह से जो ये रिक्रूटमेंट है या फिर ये जो एग्जाम है इसका कट ऑफ कहीं ना कहीं हाई जाने के चांसेस बनते हैं। तो इसमें आपको एक कैलकुलेटेड रिस्क, जो मैं आमतौर पे आपको कहता हूं कि अवॉइड करिएगा, बट यहाँ पे मैं आपको कहता हूँ यहाँ पे आपको कैलकुलेटेड रिस्क लेना पड़ेगा। आप अगर ये सोचेंगे हम 100% एक्यूरेसी मेंटेन करके जाएंगे, 70-80 क्वेश्चन कर लेंगे, 90 क्वेश्चन को अटेम्प्ट कराएंगे, पेपर क्वालिफाई कर देंगे, तो उसमें करने के चांसेस थोड़े से कम हो सकते हैं। डिफिकल्टी लेवल पे बहुत सारी चीजें जो हैं वो डिपेंड करेंगी, लेकिन आपको इसका ध्यान जो है वो रखना है। इसके साथ अब मैं बात करता हूं दूसरी सेक्शन की, जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है, जो आपको पूरे के पूरे नंबर दे सकती है, वो है कंप्यूटर। कंप्यूटर के लिए अब आपको क्या करना है, अब ज्यादा टाइम हमारे पास जैसे देखो बचा नहीं है, हमारे को बस रिवीजन पे जो है वो ज्यादा जोर रखना है। और उसके साथ साथ क्या करना है कि इसके जो भी आपको हम लोगों ने देखो बहुत सारे एमसीक्यूज अपलोड किए हैं, अब आप अपने कोई भी एमसीक्यूज को ना लगाते हुए सिर्फ नोट्स को जो है रिवाइज करो, ठीक है। नोट्स को रिवाइज करोगे, अपना बार बार रीड करो, कोई फालतू कोई नया लेक्चर, कोई वीडियो, कोई कुछ चीज देखने की जरूरत नहीं है। हाँ, अपने नोट्स को अच्छे से रिवाइज करो, एक बार इसको थॉरली रीड करने की कोशिश करो, और वहां से अगर आप लोगों ने तैयारी करी है जहां से भी पढ़ा है, देखो जहां के सही भी पढ़ा है, इस टाइम पे एमसीक्यू सीरीज कोई, कोई कुछ लगाने की जरूरत नहीं है। अपने नोट्स को रिवाइज करो। इसका लेवल जेकेएसएसबी जो है कहीं ना कहीं इजी टू मॉडरेट ही पूछता आ रहा है, और आप इस पर्टिकुलर सेक्शन में भी अच्छा स्कोर कर सकते हो। इसके बाद अब बात करेंगे तीसरी सेक्शन का, जिसका लेवल ज्यादा बढ़ता हुआ नहीं दिख रहा है। तीसरी सेक्शन आती है हमारी इंग्लिश। देखो इंग्लिश में क्या हो रहा है, इंग्लिश जेकेएसएसबी पूछ रहा सेम लेवल पे है, फिर कोई भी एग्जाम हो लेवल उसका सेम आ रहा है, जो कि आप लोग डुएबल है। ज्यादा इसमें आपको एक दो क्वेश्चंस पे प्रॉब्लम हो सकती है ज्यादा से ज्यादा, बट इसमें अगर कोई बच्चा ध्यान से पेपर करेगा तो अच्छा करेगा। इंग्लिश में क्या गड़बड़ हो रही है जो आमतौर पे अभी तक मैंने बच्चों की सुनी है, उसमें क्या होता है, बच्चा जब क्वेश्चन को ना इजी क्वेश्चन को वो भी ना बार बार रीड करता है और उसके बाद ना उसको लगता है कि नहीं यार इसका आंसर ये भी हो सकता है, इसका आंसर सी भी हो सकता है, इसका डी भी हो सकता है। आपका जो दिल आंसर पहली बार बोलेगा, आराम से रीड करने के बाद आप उसको मार्क करोगे और उसको वापस से नहीं देखोगे। ये चीज का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि ये जो सेक्शंस को हम बात कर रहे हैं यहाँ पे आपको एक एज मिल सकती है।
सरप्राइजिंगली पिछले तीन चार साल से जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, आमतौर पर ये सेक्शन सबसे डिफिकल्ट मानी जाती है, लेकिन इस समय जीके और J to J and K जो है वो जेकेएसएसबी भी इजी लेवल की पूछ रहा है। अभी तक कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं दिखा जो कि बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स हो। मैक्सिमम चीजें सारी कवर जो हम लोगों ने करी है वहीं से देखने को मिल रही हैं। नो योर डिस्ट्रिक्ट वगैरह को भी अच्छे से रीड करके जाओगे, tourist destination, mountain ranges, river वगैरह, ये सब क्वेश्चन जो है वहां से बन रहे हैं और एक्सपेक्टेड यही है कि यहाँ पे भी आपको अच्छा परफॉर्म करना। अब अच्छा परफॉर्म कैसे कर सकते हैं, अभी क्या होगा इस टाइम पे ना मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपको कोई भी टेस्ट जो है वो नहीं देना है। हम लोगों ने पांच टेस्ट रखे थे जिसमें मैंने इसके अलावा एडिशन में तीन की पीडीएफ जो है उसको भी कर दिया कि ओएमआर फॉर्म में जिसको देना वो दे दो। बहुत जल्द हम लोग अपनी जो लाइब्रेरी है वहां पे भी अब क्या करने वाले हैं, जो बच्चा वहां पे रजिस्टर्ड होता है उनके लिए हम लोग लाइब्रेरी में ओएमआर पेपर हर संडे को कंडक्ट करवाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। ये अभी हम लोग इस पे काम कर रहे हैं, जल्दी इन्फॉर्म कर देंगे। आपको क्या करना है, वापस से सेम अपने नोट्स के ऊपर ध्यान रखना और पेपर में जब बैठोगे, देखो जब पेपर में बैठोगे हो सकता है यहाँ पे भी क्वेश्चंस जो है वो कंफ्यूजिंग दिखें, ज्यादा टाइम उस टाइम पे वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि देखो एक दो घंटे वैसे बहुत होते हैं 120 क्वेश्चंस करने के लिए, खासतौर पे जब आपके 100 क्वेश्चन थ्योरेटिकल बेस्ड हो। लेकिन टाइम वेस्ट अगर आप लोग करोगे ना एक एक क्वेश्चन पे ज्यादा, और उसके बाद क्या होता है थोड़ा सा कहीं ना कहीं बच्चा पैनिक कर जाता है। हमें पैनिक नहीं करना है, हमें आराम से पेपर अटेम्प्ट करना है। GK to J and current affair, देखो यहाँ पे मैंने आपको पहली एक चीज कही थी, पेपर दो दिन बाद है, लेकिन हम लोग उस दिन भी लाइव क्लास पे आके बात करेंगे। नो डाउट इस सेक्शन में करंट अफेयर लिखा है, लेकिन बहुत सारी सेक्शन में मान लीजिए मुझे ऐसा लगता है कि चौदह से पंद्रह क्वेश्चंस आपके टिपिकल क्वेश्चंस होंगे जो आपको जैसे स्टॉक असिस्टेंट या वेटरनरी फार्मासिस्ट में पूछे गए थे, जिसमें स्पोर्ट्स के कैटेगरी का बेसिक क्वेश्चंस होंगे, या फिर अगर मैं बात करूं आपके river and lakes, physical political and physical geography, ये इस तरीके के क्वेश्चंस आपको मैक्सिमम देखने को मिलेंगे। तो ज्यादा स्ट्रेस करंट अफेयर्स पे ना देके आप लोग इस पर्टिकुलर टॉपिक पे दो, क्योंकि करंट अफेयर्स जो जेकेएसएसबी पूछ रहा है वो ना बहुत जर्नल टाइप है, इस पे टाइम इन्वेस्ट करोगे तो मुश्किल होगा, क्योंकि हम लोगों का भी यही प्लान था, हम लोगों ने यही चीज जो थी इस पे काम किया, देखा कि पेपर क्या पूछा जा रहा है, या तो बहुत हाईलाइटेड इवेंट्स पूछे जा रहे हैं जो सबको पता है, या तो वो क्वेश्चन पूछा जा रहा है जो किसी को नहीं पता। तो एक नंबर के लिए हम लोग अगर अपना आठ घंटे वेस्ट कर रहे हैं वो वर्थ नहीं है। एट दी एंड हमें देखना है कि हमें कौन सी सेक्शन कितने नंबर देके जा रही है, और इस सेक्शन में भी चौदह से पंद्रह मिनिमम आप लोग स्कोर करके आ सकते हो अगर आप लोग अपने बाकी चीजों को अच्छे से रिवाइज करो। करंट अफेयर्स को आप थोड़ा सा साइड पर रख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने जनवरी का भी जितने क्वेश्चंस थे वैसे ही कोशिश मैं कर रहा हूँ कि फरवरी के भी कंपाइल हो जाए, बट उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा। आ, लेकिन मैं वीकली अपलोड कर दूंगा जो इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड इवेंट्स थे। करंट अफेयर से ज्यादा कोशिश करो जो जीके वाला पार्ट है उसको रिवाइज करने का, जैसे न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हो गए, थर्मल पावर प्लांट्स हो गए, आरबीआई का क्या रोल था, ये सब क्वेश्चन जो है ना थोड़े से अच्छे से अगर आप करोगे तो इस सेक्शन में भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। नेक्स्ट सेक्शन की बात करेंगे साइंस सेक्शन के ऊपर। देखो साइंस जो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में लेवल रहा था, नो डाउट फाइनेंस में 20 क्वेश्चंस पूछे गए थे, बट यहाँ पे अगर बात करूँ, यहाँ पे भी 20 क्वेश्चंस है। गेम चेंजर कहीं ना कहीं ये सेक्शन बनेगी पेपर में। जो साइंस बैकग्राउंड के हैं उनको कहीं ना कहीं यहाँ पे एज मिल सकता है। आप लोग अगर साइंस बैकग्राउंड के नहीं भी हैं, आपके पास अगर मान लो अपने अपने नोट्स हैं, या फिर आपके पास अगर लूसेंट है, मनोहर पांडे है, कोई भी बुक है, आप वहां से उसको बस एक बार रीड कर लेना उन टॉपिक्स को जो आपके सिलेबस में मेंशन है। लास्ट मिनट रिवीजन के लिए आप लोग इस चीज को कर सकते हो, आपको एक कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हो जाएगा। जो प्रॉपर इन्वेंशंस वाला पेज है आप एक बार उसको देख लेना, डिस्कवरी जो हुई है उसको एक बार यहाँ पे नजर लगा देना कि कौन कौन सी है। हाईलाइटेड वाली पूछी जाती है, जैसे डायनामाइट हो गया, रेडियम हो गया, जो बहुत हाईलाइटेड है वही पूछी जाती है। और ये एक एग्जाम ऐसा है जिसमें आपको, मैं खुद पहली बार ये कह रहा हूं कि आपको एक कैलकुलेटेड रिस्क जो है वो लेना पड़ेगा। किस तरीके से लेना पड़ेगा? आपको अगर किसी क्वेश्चन पे डाउट है, आप लोगों को लग रहा है कि हाँ ये मैंने पढ़ा था, इसका आंसर ए और बी में से कुछ हो सकता है, उसको आप लोग मार्क करके आना। देखो वैकेंसीज कम होने से क्या होता है, जब वैकेंसीज ज्यादा है तब तो हमें एक्यूरेसी को मेंटेन करके चलना है, जब वैकेंसीज है ही कम तो हमें रिस्क के बिना पेपर क्वालिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अब रिस्क का मतलब ये है कि अगर मान लो आप 100 क्वेश्चन करके आ रहे हो पेपर में, आपको लग रहा है कि 20 में से 10 क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसके आंसर हो सकता है मुझे पता नहीं हो, तो आप इसको मार्क करके आओ। ऐसा नहीं है आप 50 क्वेश्चंस के आंसर आते हैं, 70 को आप लोग रैंडम गेस के साथ चला रहे हो, फिर बाद में आगे हमें कमेंट बॉक्स में भी लिखना शुरू करते हो सर आपने बोला रिस्क लेके आना, मैं 120 कराया और पेपर में मैंने बर्बाद कर दिया। ऐसा नहीं करना है। कैलकुलेटेड रिस्क का मतलब ये है कि ऑप्शनल एलिमिनेशन एक के बाद कई बार क्या होता है, थोड़ा सा अगर तुक्का भी क्या होता है कैलकुलेटेड होता है कि ये चीज मैंने पढ़ी थी, कभी ना कभी पढ़ी थी, एक दो आंसर इसके हो नहीं सकते, ये दोनों में से कोई एक होगा, मार्क कराओ, कोई इशू नहीं है। एक अगर आप लोग 80-90 क्वेश्चन सही कर रहे हो, 30 क्वेश्चंस का रिस्क आप लोग ले सकते हो। वो या तो आपको बहुत एक सिलेक्शन लिस्ट में डाल देगा, अगर फेल होना ही है तो वो 80 नंबर पे बाहर हो जाओ या 70 पे बाहर हो जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिलेक्शन चाहिए ही है, 90 नंबर अगर कट ऑफ गया है, 100 नंबर आए या 90.25 आए, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये एक कैलकुलेटर रिस्क आपको अपने लेवल पे लेना है। बाकी इस एग्जाम के लिए ऑल द वेरी बेस्ट हर एक बच्चे को। जो लास्ट मिनट में मैंने आपको चीजें बताई हैं, जैसे कि जीके करंट अफेयर्स की, आप जो टॉपिक बेसिक वाले गिवन हैं जो हम लोग काफी टाइम से पढ़ते हुए आ रहे हैं, उसको रिवाइज करो। उसमें क्या जो आपके नोट्स बने हैं, जो आप लोगों ने नोट्स बनाए हैं, कोई लेक्चर नया नहीं देखने की जरूरत है। GK J and K know your district को एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेना, वो मोर देन सफिशिएंट हो सकती है इस पेपर के लिए। 10 से 12 क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं, वहां से भी निकल जाएंगे। इसके अलावा अपने हिस्ट्री की बात करूं या फिर बाकी जो चीजें हैं उसको आप अपने अकॉर्डिंगली एक बार रिवाइज कर सकते हो। इंग्लिश के लिए आराम से पेपर करना, यहाँ पे गड़बड़ मत करना, ज़्यादा क्वेश्चंस पे स्ट्रेस मत देना, आपको जो दिल आपका पहली बार आंसर बोलेगा उसको मार्क कराना। नरेशन एक्टिव पैसिव में गलती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, जो हम लोग जैसे लाइव सेशंस में करते थे ऑप्शंस के थ्रू बेसिक रूल्स को करके आंखें बंद करके फिर मार्क कर देना, गड़बड़ नहीं होगी। साइंस की बात करिए तो मैंने आपको बताया लास्ट मिनट के लिए आप लोग लूसेंट और मनोहर पांडे मुझे दिया जाता है, इन्वेंशंस हो गई, डिस्कवरीज हो गई, उनको एक बार रीड कर लेना, याद नहीं करना है, बस रीड कर लेना कि अगर कल को सपोज पूछा गया तो वो आपको वैसे ही स्ट्राइक कर जाएगा। मेंटल एबिलिटी सब आसान है, बच्चे मैंने देखे टेस्ट में सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस नंबर तक ले रहे हैं, लेकिन पेपर में रूल नंबर वन, जो टॉपिक ज़्यादा टाइम वेस्ट करेगा, जो क्वेश्चन ज़्यादा टाइम वेस्ट करेगा उसको स्किप करना है। ये स्किप का कंसेप्ट मेंटल एबिलिटी में ही यूज करना है। क्यों? क्योंकि एक क्वेश्चन अगर गलत फ्रेम हुआ, आठ से दस मिनट वेस्ट किए तो बहुत टाइम जाया होगा, ठीक है। तो ये एक चीज का हमें ध्यान देना है। इसके बाद कंप्यूटर, अपने नोट्स को रिवाइज करो, पेपर का लेवल ज्यादा डिफिकल्ट नहीं आ रहा है अभी तक, आप लोग इस सेक्शन में भी बहुत अच्छा परफॉर्म करके आ सकते हो। और लास्ट में जाते हुए अगर आप लोग इसके अलावा जैसे हमारे साथ जो पटवारी के बच्चे जुड़े थे, पटवारी के हम लोगों ने अभी तक दो टेस्ट अपलोड करे हैं। पटवारी का थर्ड टेस्ट अपलोड होगा याना को, जब आपका एसआई फाइनेंस का पेपर हो जाएगा उस पेपर के अकॉर्डिंग। दूसरा test upload, fourth test upload होगा अठारह को, जब सत्रह को इंस्पेक्टर का पेपर हो जाएगा। और लास्ट टेस्ट करेंगे हम लोग ट्वेंटी थर्ड को। और इंस्पेक्टर का टेस्ट भी आपको कल के टेस्ट के बाद मिल जाए, ये पेपर के बाद मिल जाएगा कि जो लेवल चेंज होगा उसको हम लोग वहां पे अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। और जो बच्चे भी यहाँ पे फिफ्टी परसेंट Discount अवेलेबल है, फॉरेस्टर की क्लासेस चल रही हैं, एसआई सॉरी सुपरवाइजर की क्लासेस चल रही हैं, हमारी कांस्टेबल की क्लासेस चल रही हैं, नायब तहसीलदार की क्लासेस चल रही हैं। जो बच्चा यहाँ पे ज्वाइन करना चाहता है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोर्सेज के लिंक दिख जाएंगे, सेम नंबर के साथ रजिस्टर करिएगा जो ऐप पे डाउनलोडेड है, आपको फिफ्टी परसेंट Discount पे सारी चीजें जो है वो मिल जाएंगी। फिर इसके अलावा बहुत आगे अभी नई चीजें हम लोग शुरू करने वाले हैं, उसके लिए मैं आपको अलग से इन्फॉर्म कर दूंगा। ऑल द वेरी बेस्ट, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। और हैप्पी SHIVRATRI एक बार फिर से सबको, और उम्मीद करते हैं कि इस SHIVRATRI में के बाद आपको जो बच्चा बहुत मेहनती है, यहाँ पे देखो पोस्ट अच्छी है, वैकेंसीज कम है, लेकिन नो डाउट मेहनती बच्चा यहाँ पे भी क्वालिफाई करेगा। और वो बच्चा अगर क्वालिफाई करता है तो कहीं ना कहीं खुशी बहुत ज़्यादा होती है। बहुत सारे बच्चे क्वालिफाई कर चुके हैं, जिनका अगर नहीं भी होगा तो कोई मसला नहीं है, हम लोग आगे और मेहनत करके चीज़ों को क्वालिफाई करेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अगले दीजिए इजाजत, हैव अ नाइस डे। चीज़ों का ध्यान रखना जो यहाँ पे हम लोगों ने बात करी है। जल्दी मिलेंगे नए लेक्चर के साथ।